हेलो बच्चों, सभी को नमस्कार। आज का हमारा लेक्चर ग्रेविटेशन से रिलेटेड होगा, जिसमें Universal law of gravitation या ग्रेविटेशन हम पढ़ेंगे, जो न्यूटन ने दिया था। ठीक है, क्या उसका नियम था, कब वो वैलिड होता है, कब नहीं होता, क्या कंडीशन रखी थी, कहाँ लगता है। तो नॉर्मली जो मासेज हैं उनके बीच में ये लगता है। कम से कम दो मास होने चाहिए। ठीक है, अधिक से अधिक कितने भी हो सकते हैं, लेकिन मिनिमम कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए। यानी कि पेयर में ये काम करेगा, हमेशा पेयर में लगेगा। सिंगल बॉडी अपने खुद के ऊपर कोई फोर्स नहीं लगाती है according to Newton third law. ठीक है, तो यहाँ पर हम वही डिस्कशन करेंगे, कब ये वैलिड होगा, कब हम आर को चेंज कर दें, मास को चेंज कर दें, कैसे लगता है, क्या होता है। हमें पता है कि नेचर में, प्रकृति में हर ऑब्जेक्ट हर दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर क्या करता है, फोर्स करता है। वो कौन सा फोर्स है, Gravitational force है। वो हमें महसूस क्यों नहीं होता, जैसे हमारे हाथ हैं, इनके बीच में फोर्स लग रहा है, लेकिन हमें महसूस नहीं होता, पता नहीं लगता, उसका क्या रीज़न है, वो सब यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जो है Universal law of gravitation. ठीक है, तो ये सबसे पहले न्यूटन ने दिया था। ठीक है, कहा गया है कि जब कोई एप्पल है वो नीचे की ओर गिर रहा था ग्रेविटी के कारण, तो उसके ऊपर फोर्स लगा होगा जिससे Gravitational force हमारे को देखने को मिला था। ये न्यूटन की थ्योरी में कहा गया, हमने पढ़ा हुआ, हमारा काफ़ी सुना हुआ है इस चीज़ के बारे में। तो उसी के बारे में यहाँ पर हम क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे। तो देखिए उसने क्या दिया कि मान लो यदि दो ऑब्जेक्ट हैं और उनके मास हमें गिवन है, या मान लें कि ये ऑब्जेक्ट है, इसका मास m1 है और ये दूसरा ऑब्जेक्ट है और इसका मास मान लें, क्या मान लें, m2 मान लें। मानने में क्या दिक्कत है, इसका मास m1 मान लिया, इसका m2, और ये जो फोर्स लगता है, ठीक है, तो जो डिस्टेंस हम लेते हैं वो सेंटर टू सेंटर लेनी है हमें, याद रखना कहाँ से लेनी है, सेंटर टू सेंटर। तो ये इसका सेंटर हमने मान लिया और ये इसका सेंटर हमने मान लिया, तो ये सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हो गई इन दोनों की। और ये डिस्टेंस हमने कहा कि आर के इक्वल है, किसके इक्वल है, आर के इक्वल हमने मान लिया। तो उसने क्या कहा कि जो फोर्स लगेगा ये इसके ऊपर फोर्स करेगा और ये इसके ऊपर फोर्स करेगा, और इस फोर्स की एक विशेषता है, प्रॉपर्टी है कि ये ओनली ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करता है, रिपल नहीं करता। यदि रिपल करता तो पृथ्वी हमें ऊपर भेज देती, क्यों? क्योंकि वो अट्रैक्ट कर रही है। तो ये जो फोर्स है इसका जो नेचर है वो ओनली कैसा है, अट्रैक्टिव नेचर है। कैसा नेचर है, अट्रैक्टिव। जबकि कूलम्ब्स फोर्स में हमने पढ़ा, कूलम्ब्स लॉ में वहां पर चार्जेज की बात होती है तो वहां पर अट्रैक्शन और रिपल्सन दोनों चलता है। लेकिन जो Gravitational force है, ठीक है, वो ओनली कैसा नेचर रखता है, अट्रैक्शन का नेचर रखता है। तो यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट लिए, दोनों का मास m1 m2 हमने मान लिया, डिस्टेंस इनके सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमने r ले ली। तो उसने क्या कहा कि जो फोर्स होगा, फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा, क्या होगा, फोर्सेज का जो मैग्नीट्यूड होगा, ठीक है, वो इन दोनों मासेज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, यानी कि एम वन एम टू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा प्रोडक्ट के, और इनके बीच की जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। यही यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखा हुआ है, according to this law the force of gravitational attraction between two point bodies, और बॉडीज यहाँ मास हम ले रहे हैं, bodies is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them. यानी कि उन दोनों मासेज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा वो फोर्स, और उनके बीच में जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस के स्क्वायर के क्या होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो इन दोनों को एक साथ लिखा गया तो लिखा गया तो ये आया F is proportional to M one M two upon में आर स्क्वायर. अब इस कांस्टेंट को यहाँ पर हटा, जो प्रोपोर्शनल साइन है इसको हटाया गया तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आया जिसको कैपिटल जी लिखा। क्या लिखा? Capital G M one M two upon में आर स्क्वायर. तो यहाँ पर जो कैपिटल जी था उसको क्या पढ़ा गया, ये एक कांस्टेंट था जिसको कहा गया universal, universal gravitational, universal gravitational constant. इसका क्या नाम है? Universal gravitational constant. Universal क्यों है, इसका भी रीजन है। अच्छा, इसके बारे में जो बताया, इसकी जो वैल्यू डिफाइन की गई थी वो किसने की थी? वो साइंटिस्ट कैवेंडिश ने की थी। किसने? साइंटिस्ट कैवेंडिश। और इसकी वैल्यू कैवेंडिश ने बताई थी, जी इक्वल्स टू होता है six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। ये इसकी यूनिट है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर, और ये इसकी वैल्यू होती है, किसने बताई थी? साइंटिस्ट कैवेंडिश ने बताई थी। ठीक है, तो अब बात करते हैं Universal क्यों है, इसको Universal ग्रेविटेशन कांस्टेंट हम क्यों कहते हैं। तो इसकी जो वैल्यू है वो कभी चेंज नहीं होती। चेंज का मतलब कि यदि हम अर्थ से ऊपर चले जाएं, स्पेस में चले जाएं, डेप्थ में चले जाएं, या अदर किसी भी मीडियम में हम चले जाएं, कोई भी मीडियम हम लेंगे तो उसमें जी का मान है, जी की जो वैल्यू है वो कभी चेंज नहीं होगी। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? Universal gravitation constant. और इसकी वैल्यू कैवेंडिश ने बताई, कितनी बताई? Six point six seven into ten to power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। ठीक है, तो ये हमसे NDA वगैरह एग्जाम में ऐसा पूछ सकते हैं, या ये पूछ लें कि Universal ग्रेविटेशन कांस्टेंट है उसकी जो वैल्यू दी गई थी वो किसने दी, तो साइंटिस्ट कैवेंडिश ने दी थी। ठीक है, कूलम्ब्स लॉ है वो कैसे है, क्या है, उसके बारे में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है F equals to G M one M two upon R square. अब देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो आगे हम बात करें कि हमें पता है फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है? वेक्टर क्वांटिटी है। और वेक्टर क्वांटिटी है तो उसमें डायरेक्शन भी होगी। क्या होगी? डायरेक्शन होगी। और यहाँ पर न्यूटन ने पहले ही डिफाइन कर दिया था कि ये जो फोर्स है वो ओनली कौन सा नेचर होगा, इसमें अट्रैक्शन होगा ओनली। क्या होगा? अट्रैक्शन, रिपल नहीं करेगा। तो देखो मान लो ये बॉडी इसके ऊपर फोर्स कर रही है तो ये बॉडी इसको अपनी ओर ऐसे क्या करेगी? खींचेगी, यानी कि इसके ऊपर इधर फोर्स लगेगा, ये इधर फोर्स लगा। ठीक है, कौन सी बॉडी ने लगाया? फर्स्ट ने लगाया, किस पे? सेकंड पे। तो इसको लिख दिया एफ सेकंड बॉडी पर फर्स्ट बॉडी के कारण फोर्स। तो इस फोर्स की डायरेक्शन ये हो गई, इसको वेक्टर साइन में लिख दिया। ऐसे ये बॉडी भी इसके ऊपर क्या करेगी? फोर्स करेगी। तो ये बॉडी इसको अपनी ओर इधर खींचेगी क्योंकि अट्रैक्टिव नेचर है, तो ये इसके ऊपर इधर लगेगा। ये फोर्स लगाया एफ किसने? सेकंड बॉडी ने, किस पर? वन पे, तो वन टू लिख दिया। अब देखो दोनों फोर्स हैं, उसमें जो एरो का निशान हमें दिखाई दे रहा है वो एक दूसरे के क्या है? ऑपोजिट। ठीक है, एक की डायरेक्शन ही है, दूसरे की डायरेक्शन ही है, तो एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में हो गए। तो यहाँ पर जो बताया गया कि जो फोर्स है F two one vector equals to F one two minus, यहाँ नेगेटिव साइन क्या बता रहा है? नेगेटिव साइन ये बता रहा है कि दोनों फोर्स डायरेक्शन में ऑपोजिट है। डायरेक्शन में क्या है? ऑपोजिट। एक यदि राइट में है तो दूसरा लेफ्ट में। ठीक है, तो ये डायरेक्शन को बारे बता रहा है कि दोनों फोर्स एक दूसरे के ऑपोजिट डायरेक्शन में वर्क कर रहे हैं। अब हम मैग्नीट्यूड की बात करें तो देखिए दोनों फोर्स मैग्नीट्यूड में क्या हो जाएंगे, मैग्नीट्यूड निकालें तो इन दोनों फोर्सेज का मैग्नीट्यूड क्या होगा, सेम होगा। तो ये एक प्रॉपर्टी है कि जो फोर्स है वो डायरेक्शन में तो ऑपोजिट है और मैग्नीट्यूड में क्या है, सेम होते हैं। जो Universal law of gravitation जिसमें फोर्स हम पढ़ रहे हैं उसमें फोर्स की क्या प्रॉपर्टी है कि डायरेक्शन में तो ऑपोजिट होंगे और मैग्नीट्यूड में क्या होंगे, दोनों फोर्स इक्वल होंगे। ठीक है, तो यहाँ से हमें याद आता है न्यूटन थर्ड लॉ। ठीक है, तो यानी कि जो ये लॉ है Gravitational force वाला लॉ है, ये न्यूटन थर्ड लॉ को भी क्या करता है, फॉलो करता है। ठीक है, तो क्या पता लगा, अट्रैक्शन है, डायरेक्शन में ऑपोजिट है, मैग्नीट्यूड में सेम है। ठीक है, जी की वैल्यू ये होती है। अब हम बात करें कि जब मैंने शुरू किया था तो उस समय बताया कि हर एक बॉडी हर दूसरी बॉडी के ऊपर क्या करती है, फोर्स करती है, लेकिन हमें पता नहीं लगता उसका रीजन क्या है। तो उसका रीजन हम करें यहाँ पर डिस्कशन। तो देखिए मान लो हमारे पास दो ऑब्जेक्ट हैं, दो बॉडीज हैं, एक का मास एम वन हमने मान लिया वन के जी और दूसरी का हमने मान लिया M two equals to one K G और दोनों के centre to centre distance of one metre, कितने मीटर है, वन मीटर के इक्वल। तो इन दोनों बॉडी के बीच में कितना फोर्स लगेगा, तो यहाँ से देखिए एफ इक्वल्स टू क्या है, G M one M two upon में आर स्क्वायर।
ये तो था फॉर्मूला, ठीक है। जी की वैल्यू हमें पता है, एम वन एम टू और आर हमें गिवन है, तो फोर्स देखिए कितना आएगा। जी की value six point six seven into ten to power minus eleven into M one कितना वन के जी, एम टू भी कितना वन, और डिस्टेंस कितनी है वन का स्क्वायर। तो देखिए फोर्स कितना है, फोर्स है six point six seven into ten to power minus eleven newton, जो कि बहुत कम वैल्यू है, इसलिए हमें महसूस, यानी कि एक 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 किलो की दो ऑब्जेक्ट, दो बॉडी एक दूसरे से एक मीटर की डिस्टेंस पर रखी हुई है, तो इनके बीच में इतना फोर्स लगेगा जो हम स्टडी ही नहीं कर, यानी कि हम नॉर्मली महसूस नहीं कर सकते। इसीलिए यदि मास की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, मास की वैल्यू क्या हो जाए इंक्रीज, बहुत बड़े हों, जैसे हमारा मून हो गया, अर्थ हो गया, उनके बीच में फोर्स लगता है, ग्रेविटी बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो अर्थ है वो हमारे ऊपर फोर्स लगा रही है, तो अर्थ का मास तो सेम है सबके लिए, हम सबके लिए अर्थ का मास क्या है, सेम है बिल्कुल, ठीक है। तो हमारा मास अलग-अलग है, लेकिन हमारे ऊपर जो अर्थ फोर्स लगा रही है उसका मास बहुत ज़्यादा है हमारे मास के कंपेयर में, इसलिए वो फोर्स हमें महसूस नहीं होता। अदरवाइज हर एक बॉडी दूसरी बॉडी पे क्या करती है, फोर्स करती है, ठीक है। और छोटी-छोटी बातें यहाँ पर करें, डिस्कशन हम करें इस लॉ के लिए, तो क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो कहा गया है, एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ जिससे हम इसको और अच्छे से समझें। मान लो कि ये दो बॉडी हमें दे रखी हैं, इसका मास एम वन है और एक ये बॉडी है, इसका मास हमने मान लिया एम टू है, ठीक है। हमें डिस्टेंस ये गिवन है यहाँ से यहाँ तक की, मान लो डी, ठीक है, कितनी है, डी है या आर है, जो भी हम मान लें। और हमसे पूछा गया कि इसमें बताएं कि जो Gravitational force होगा वो कितना होगा। तो हमारा फॉर्मूला था F equals to G M one M two upon में आर स्क्वायर, ठीक है। यदि मैं डिस्टेंस यहाँ पर ये काउंट करता हूँ और इसके अकॉर्डिंग यदि ये लिख देता हूँ F equals to G M one M two upon में डी स्क्वायर, तो ये गलत हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, गलत। क्यों क्यों इसका एग्जाम्पल क्यों लिया, क्योंकि हमने बताया कि जो डिस्टेंस हम लेते हैं वो कहाँ से कहाँ, सेंटर से सेंटर लेते हैं। तो ये याद रखना, यदि डिस्टेंस ओनली इनके बीच में गिवन हो हमें, ठीक है, सरफेस से सरफेस, तो हमें ये डिस्टेंस भी पता होनी चाहिए, तभी हम इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हैं। यदि ये डिस्टेंस हम यूज कर लेंगे तो हमारा मेथड है वो गलत हो जाएगा, यानी कि जो आंसर आएगा वो गलत आ जाएगा। तो डिस्टेंस हमेशा कहाँ से कहाँ लेनी है, सेंटर से सेंटर। किधर लेनी है, सेंटर से सेंटर। अब कुछ प्रॉपर्टीज की हम यहाँ पर बात करें, जो Gravitational force है उसमें क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करें। तो यहाँ पर दोबारा मैं डायग्राम बना देता हूँ जिससे और अच्छे से हमें समझ में आ जाए। बिल्कुल सिंपल, आसानी से हम कर रहे हैं इसको। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट्स भी करें।
तो देखिए मान लो ये दो बॉडी है, इसका मास m1 है, इसका मास कितना है m2, और इनके सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमने मान ली r, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की ये जो डिस्टेंस है वो कितनी गिवन हमें r के इक्वल हमने मान ली। ठीक है, अब देखिए हमने कहा था कि ये इसके ऊपर फोर्स करेगा तो इधर करेगा, जिसको हमने एफ टू वन लिखा, क्या लिखा एफ टू वन, और ये इसको फोर्स करेगा इधर करेगा, इसको लिख सकते हैं एफ वन टू, ये लिखा। अब यदि ध्यान से देखो ये इसका सेंटर ओ हमने मान लिया और ये मान लिया ओ डैश, तो ये जो फोर्स लग रहा है ये क्या इसके सेंटर की डायरेक्शन में लग रहा है, यानी कि सेंटर की ओर लग रहा है, और ये जो फोर्स है ये इसके सेंटर की ओर लग रहा है। तो इसलिए जो Gravitational force है, ठीक है, वो कैसा फोर्स है, एक सेंट्रल फोर्स है। कैसा फोर्स है, सेंट्रल, सेंट्रल फोर्स है। क्यों? क्योंकि जो फोर्स लगा वो किधर लगा, सेंटर की ओर लग रहा है, इसलिए कैसा फोर्स है, सेंट्रल फोर्स है। ठीक, दूसरा हमने इसमें देखा कि F इक्वल टू था G M one M two upon R square, तो यहाँ पर जो फोर्स है वो इस डिस्टेंस के स्क्वायर के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो यहाँ पर ये डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इसलिए जो Gravitational force है, ठीक है, वो किसको फॉलो करता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को, इनवर्स, इनवर्स स्क्वायर लॉ को क्या करता है, फॉलो करता है। कौन सा, Gravitational force. ठीक है, ये किसको फॉलो करेगा, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करेगा। कैसा फोर्स है, सेंट्रल फोर्स है। कैसा नेचर है, ओनली अट्रैक्शन है। न्यूटन थर्ड लॉ को भी फॉलो करता है। अब बात आती है कि यहाँ पर जो हम मास लेंथ जो ऑब्जेक्ट बॉडी ले रहे हैं वो कम से कम कितनी डिस्टेंस पर रखें, कम से कम, ठीक है, मैक्सिमम तो हम रख सकते हैं, लेकिन कम से कम कितनी डिस्टेंस पर रखें कि ये फोर्स लगने लग जाए। यदि उससे कम डिस्टेंस हम रख देंगे तो ये फोर्स अब वैलिड नहीं रहेगा, यानी कि अप्लाई नहीं हो पाएगा। तो वो डिस्टेंस है कम से कम कितनी, एक एंगस्ट्रॉम। इससे कम डिस्टेंस पे यदि हम रख देंगे दो ऑब्जेक्ट को, दो बॉडीज को, तो उनके बीच में कौन सा फोर्स नहीं लगेगा, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे। तो उस केस में Gravitational force नहीं लगेगा। ठीक है, उस केस में कोहेसिव फोर्सेज वगैरह आ जाते हैं, तो वहां पर ये अप्लाई नहीं होता। ठीक है, तो कम से कम डिस्टेंस कितनी रहनी चाहिए, वन एंगस्ट्रॉम। इससे ज़्यादा हम रख सकते हैं, इससे कम हम रखेंगे तो वहां पर ये फोर्स वैलिड नहीं होगा। ठीक है, तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। ठीक है, और हम यहाँ पर चर्चा करें कि बात कर रहे थे कि जो फोर्स है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसको भी हम वेक्टर फॉर्म में लिखें। तो हमसे पूछ लें कि वेक्टर फॉर्म क्या होती है Gravitational force की, तो देखिए फॉर्मूला था F equals to G M one M two upon में आर स्क्वायर, ये था, ठीक है। हमने लिखा F one two F two one distance R, तो यहाँ लिख दूं मैं are to one, या इसको लिखा जा सकता है आर वन टू, ठीक है। वेक्टर फॉर्म में और मैग्नीट्यूड में दोनों ही वैल्यू क्या होंगी, सेम होंगी। हमें तो डिस्टेंस चाहिए, हमें क्या चाहिए, डिस्टेंस, ठीक है। तो जब इसको वेक्टर फॉर्म में लिखा जाता है तो हम F two one equal to लिख सकते हैं G M one M two upon में आर टू वन का स्क्वायर इंटू में आर टू वन कैप। यदि हमसे पूछा गया कि वेक्टर फॉर्म क्या है और ये ऑप्शन हमें दे रखा है तो ये गलत होगा, ऐसा नहीं लिखते, ठीक है। इसमें साथ में आता है नेगेटिव साइन, ये याद रखना, प्रूफ नहीं बताएंगे हम, ठीक है, क्योंकि हमें तो कंपटीशन की तैयारी करनी है तो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर फॉर्मूले और ये पता होना चाहिए। बाकी यदि प्रूफ देखना चाहते हो तो आप चेक कर सकते हो, Physics Wonderland चैनल के नाम से सर्च कर सकते हो, आपको प्रूफ भी इसका मिल जाएगा कैसे नेगेटिव साइन इसमें आया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, जब भी वेक्टर फॉर्म पूछी जाए कौन से फोर्स की, Gravitational force की, तो उसमें कैसा साइन आएगा, नेगेटिव। तो F two one equal to लिखा जाएगा minus G M one M two upon R two one का स्क्वायर इंटू में आर टू वन कैप, जहां पर आर टू वन क्या बता रहा है हमें, यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर, ठीक है। तो यहां पर ये वैल्यू हमें जो मिलेगी वो किस में मिलेगी, किस साइन के साथ में, नेगेटिव। तो यहां पर नेगेटिव हमें रियल में एक्चुअल में वास्तव में बताता क्या है, हमें नेगेटिव साइन ये बताता है कि जो इस फोर्स की प्रॉपर्टी है, ठीक है, कैसी टाइप का है, कैसी प्रॉपर्टी का है, कैसा का है, अट्रैक्शन फोर्स है। तो ये अट्रैक्शन नेचर को बताता है नेगेटिव साइन, ये ध्यान रखना, ठीक है। ऑप्शन में दिया जाता है, प्लस भी दिया जाएगा, माइनस भी दिया जाएगा, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना। जब भी Gravitational force की बात आएगी तो वहां पर कैसा साइन आएगा, नेगेटिव साइन आएगा। जबकि कुलाम्स लॉ हम पढ़ते हैं वहां पर नेगेटिव साइन यूज नहीं करते, इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि वो सीनियर में हम पढ़ते हैं तो वहां पर पॉजिटिव साइन ही चलता है, क्योंकि चार्ज पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होते हैं। लेकिन यहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी रिपल्सन और अट्रैक्शन की होती है, और जो Gravitational force है उसकी प्रॉपर्टी ओनली कैसी है, अट्रैक्टिव टाइप है, तो इसलिए कैसा साइन आएगा, वेक्टर फॉर्म में नेगेटिव साइन यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए, ध्यान में रखनी है आप सभी को। आगे देखिए और बात करते हैं, छोटी छोटी और चीजें इसके बारे में समझते हैं हम, ठीक है। अब मान लो कि ये हमें सिचुएशन दे रखी है, इसके अंदर हमने फोर्स लगाया और फोर्स की वैल्यू यदि हम निकालें तो F इक्वल टू आएगा G M one M two upon में आर स्क्वायर, यदि इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी हो, आर हो। यही बार बार हम रिपीट कर रहे हैं फॉर्मूला। अब हमें मान लो कि ऐसी बॉडी दे रखी है, इस प्रकार की बॉडी हमें गिवन है, ठीक है, और हमें कहा गया कि इनके सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है आर और इनका मास कुछ भी है, मान लो एम वन एम टू जो भी है, ठीक है। तो हमसे पूछा गया कि क्या इसमें कुलाम फोर्स, हम सॉरी कुलाम फोर्स का नाम आ गया, सॉरी, यहाँ पर Gravitational force की बात करें तो इनके बीच में Gravitational force कितना होगा। मान लो इसका मास एम वन, इसका एम टू, और ये जो मास है वो यूनिफॉर्म नहीं है, क्या नहीं है, यूनिफॉर्म। तो क्या फोर्स ये होगा उसके according G M one M two upon R square, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर हमने ये लिखा, यहाँ पर हमें मास दे रखा है, डिस्टेंस दे रखी है, सेंटर टू सेंटर दे रखी है, और हम कह रहे हैं कि फोर्स अप्लाई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसका क्या रीजन है? तो यहाँ पर देखिए, जो हम मास यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ठीक है, क्या यूज कर रहे हैं, मास यूज कर रहे हैं, यहाँ पर पॉइंट बॉडीज हम नाम ले रहे हैं, तो उसका मीन्स क्या है कि यहाँ वैलिड क्यों नहीं है। ठीक है, यहाँ वैलिड है कि F equals to G M one M two upon R square लिख दिया, यहाँ पर वैलिड नहीं है, क्यों नहीं है? तो यहाँ पर देखिए जो मास है, मासेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो क्या नहीं है, यूनिफॉर्म नहीं है। क्या नहीं है, यूनिफॉर्म नहीं है। यदि मासेज का डिस्ट्रीब्यूशन यूनिफॉर्म नहीं होगा तो हम ये फोर्स नहीं लगा सकते। हमें ऐसा कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में क्वेश्चन दे दिया जाए तो यहाँ पर यदि ऐसी सिचुएशन मिले जहाँ पर मास क्या हो, यूनिफॉर्म नहीं हो, तो उस केस में ये वैलिड नहीं होगा। तो ये जो फोर्स लगता है कब लगता है, जब बॉडीज कैसी हो, बॉडीज का मास कैसा हो, यूनिफॉर्म हो। कैसा हो, यदि यूनिफॉर्म होगा तभी ये क्या होगा, अप्लाई होगा। कौन सा लॉ, ग्रेविटेशन लॉ या Universal law of gravitation का, कि उसके लिए मास कैसा होना चाहिए, यूनिफॉर्म मासेज होना चाहिए। नॉन यूनिफॉर्म होगा तो हम नहीं अप्लाई कर सकते। ठीक है, तो मासेज का डिस्ट्रीब्यूशन भी कैसा होना चाहिए, यूनिफॉर्म होना चाहिए। ठीक है, अब हम और बात करें एक प्रॉब्लम से रिलेटेड कि यहाँ पर जो फोर्स है वो किसके ऊपर डिपेंड है, कैसे डिपेंड है। तो देखिए हमने लिखा F equals to G M one M two upon में आर स्क्वायर. ठीक है, तो यहाँ पर जो F है वो कैसे बढ़ेगा, यदि मासेज की वैल्यू हम इंक्रीज कर दें तो F बढ़ जाएगा, और यदि R हम इंक्रीज कर दें तो F decrease हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब M1 और M2 हमारे हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं तो फोर्स क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, यानी कि जो F है वो इन दोनों के ऊपर डिपेंड है। और यदि हम कहें कि R को हम इंक्रीज कर रहे हैं तो फोर्स क्या होगा, डिक्रीज होगा। जैसे कि एग्जांपल में देखें कि मान लो हमारे पास दो बॉडीज हैं, इसका मास m1 है और एक बॉडी ये है और इसका मास हमने कहा m2 है, इनके सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमें r given है। ठीक है, याद रखना कि जो भी डिस्टेंस हम लेंगे वो सेंटर टू सेंटर ही लेंगे। ठीक है, इसका सेंटर O, इसका O डैश। ठीक है, इनके बीच की डिस्टेंस r है। अब हमें कहा गया कि इसी सिस्टम को इसी सिस्टम को ऐसे कुछ बना दिया गया कि मास तो वही है m1 और सेकंड बॉडी है उसका मास भी क्या है, वही है m2, और इनके बीच की जो डिस्टेंस है सेंटर टू सेंटर वो कर दी 2r।
कितनी कर दी, टू आर। तो यहाँ पर मान लो फोर्स है एफ वन और यहाँ पर फोर्स लग रहा है एफ टू, तो बताइए एफ वन और एफ टू में क्या रिलेशन है, कौन सा फोर्स ज़्यादा है कौन सा फोर्स कम है, यानी कि ये फोर्स ज़्यादा है या ये फोर्स ज़्यादा है, या पूछ ले कि एफ टू एफ वन का कितना टाइम्स है, या ऐसे पूछ ले कि एफ वन एफ टू का कितना टाइम्स है। जब हमने डिस्टेंस को क्या कर दिया, टू आर कर दिया, थ्री आर कर दिया या आर बाई टू कर दिया, इस प्रकार से हम कर दें तो ऐसा क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फोर्स आएगा कितना, एफ वन हमने माना तो एफ वन आएगा G M one M two upon में आर स्क्वायर, क्योंकि डिस्टेंस are है। उसके लिए कितना आएगा, एफ टू इक्वल्स टू आएगा G M one M two upon में डिस्टेंस कितनी है, टू आर, तो टू आर का स्क्वायर, यानी कि एफ टू हमारे पास कितना आ गया, G M one M two upon में फोर आर स्क्वायर, ये आ गया। ठीक है, अब इन दोनों का रेशियो हम निकाल लें तो हमें पता लग जाए कौन सा फोर्स ज़्यादा है और कौन सा फोर्स कम है। तो देखिए क्या रेशियो इनका आने वाला है, यहाँ पर मिटा करके मैं कर देता हूँ। ठीक है, तो एफ वन और एफ टू का, तो F two upon F one equals to कितना आ जाएगा, देखिए यहाँ पर, तो ये आएगा एफ टू की वैल्यू है G M one M two upon में four R square upon F one कितना है, G M one M two upon R square, ये है। तो यहाँ से देखिए आर स्क्वायर इससे कैंसिल और ये इससे कैंसिल, फोर डिवाइड में आएगा तो F two upon F one equal to आ गया वन बाई फोर, यानी कि एफ टू की वैल्यू कितनी आई हमारे पास, यदि ध्यान से देखो तो एफ वन अपॉन फोर, यानी कि यदि डिस्टेंस हम डबल कर चुके हैं, पहले आर थी फिर डबल हमने कर दी टू आर कर दी, मास वही रखा, तो जो फोर्स है वो पहले का कितना टाइम्स हो जाएगा, वन बाई फोर टाइम्स हो जाएगा, फोर्स डिक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए आर हमने बढ़ा दिया, रेडियस हमने बढ़ा दी, और रेडियस बढ़ा देंगे तो फोर्स है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। कैसे? हमने कहा भी था कि एफ इज प्रोपोर्शनल टू क्या है, वन अपॉन आर स्क्वायर, तो इस प्रकार से आर इंक्रीज होने से एफ क्या हो गया हमारा, डिक्रीज हो गया। ठीक है, तो ये एक प्रॉब्लम थी। और प्रॉब्लम है जो आप लोगों को करनी है, मैं दे देता हूँ क्या है प्रॉब्लम, ध्यान से देखना। ठीक है, और उसका सॉल्यूशन हम अगले लेक्चर में आपको बताएंगे। हमारा आज का लेक्चर यहीं तक का था जिसमें हमने Universal law of gravitation के बारे में पढ़ा था। ठीक है, मान लो दो ऑब्जेक्ट हैं, दो बॉडीज हैं, इसका मास एम वन है और एक बॉडी और है इस प्रकार से रखी हुई है, और इसका मास हमें गिवन है एम टू, क्या गिवन है, एम टू के इक्वल गिवन है। इसकी रेडियस है आर, कैपिटल आर, और इसकी रेडियस भी कितनी है, कैपिटल आर के इक्वल, दोनों की रेडियस सेम है, मास एम वन मास एम टू। ठीक है, और ये इसका सेंटर हो गया, ये इसका सेंटर हो गया, और हमसे पूछा गया है कि जो फोर्स है, जो फोर्स है वो डिस्टेंस आर के ऊपर कैसे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन ये है कि R is proportional to R की पावर थ्री, सेकंड ऑप्शन है F is proportional to R की पावर फोर, थर्ड ऑप्शन है F is proportional to R की पावर फाइव और फोर्थ ऑप्शन है R is proportional to R square. ठीक है, ये हमसे पूछा गया। इसका मास एम वन, इसका मास एम टू है, दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, यहाँ पर ये रेडियस आर है और ये रेडियस भी आर है। ठीक है, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितनी हो गई, टू आर हो गई हमारी। तो हमसे पूछा गया कि जो फोर्स है वो आर पे कैसे डिपेंड है, यानी कि इनकी रेडियस पर, जबकि हमें पता है कि हमने लिखा था F equals to G M one M two upon में आर स्क्वायर। अब ऐसा ऑप्शन हमें गिवन ही नहीं है, हमें ऑप्शन है ऐसे गिवन, तो इसके अकॉर्डिंग क्या इसका रिजल्ट आएगा वो आप लोग कमेंट्स में मेरे को बता सकते हैं और इसका सॉल्यूशन अगले लेक्चर में आपको बताया जाएगा। तो ये प्यारे बच्चों हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने Universal law of gravitation के बारे में पढ़ा था। दोबारा रिपीट कर देता हूँ क्या है, according to this law the force of gravitational attraction between two point bodies is directly proportional to the product of their masses and inversely proportional to the square of the distance between them। ठीक है, तो ये था यूनिवर्सल ग्रेविटेशन लॉ या Gravitational force भी इसको कह सकते हैं, न्यूटन ने दिया था। कौन-कौन से रूल हैं इसमें, क्या-क्या कंडीशन है, उसके बारे में हमने आज के लेक्चर में पढ़ा। अब इससे रिलेटेड आगे का जो लेक्चर है उसमें हम इसको सॉल्व करेंगे और इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, कुछ प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे जो लास्ट कंपटीशन एग्जाम में आई हुई हैं। तब तक सभी पढ़ते रहें, सभी को मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक।